बलथर डीजे कांड में चार आरोपी गिरफ्तार, भेजा गया जेल। गिरफ्तारी के पश्चात बलथर एवं आर्यानगर गांव में एक बार फिर अफरा तफरी का माहौल। न्यूज़ नाइन टाइम्स सिकटा से सफीर अहमद के साथ मोसाहेब अहमद की रिपोर्ट। पश्चिमी चंपारण बलथर थाना डीजे कांड में आर्यानगर गांव से एक बार फिर पुलिस ने अपनी कार्रवाई शुरू कर दी है और बुधवार रात्रि 11 बजे चार व्यक्ति को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। वहीं एक बार फिर से बलथर पुलिस के इस कार्रवाई से आर्यानगर एवं बलथर गांव में माहौल काफी बिगड़ा हुआ है। स्थानीय लोगों के चेहरों पर एक बार फिर से भय साफ दिखाई पड़ रहा है। वहीं गिरफ्तार व्यक्तियों में फजील मियां पिता मजीद मिया, कन्हैया साह पिता रुदल साह, गामा राम पिता धरिछन राम, लालू साह पिता ब्रह्मदेव साह हैं, जो कि आर्यानगर गांव के निवासी बताए जा रहे हैं। पुलिस ने यह गिरफ्तारी बलथर थाना कांड संख्या बयालीस बटा बाईस में की है। गिरफ्तारी के बाद गांव की महिला और बच्चे आधी रात को थाना के मुख्य द्वार पर धरना पर भी बैठ गए, जिन्हें थानाध्यक्ष अरविंद कुमार ने समझा बुझाकर सुबह होने से पहले गांव वापस भेज दिया। जब इस संदर्भ में थानाध्यक्ष अरविंद कुमार से बातचीत की गई तो उनके द्वारा बताया गया कि गुप्त सूचना के आधार पर बुधवार देर रात्रि छापेमारी की गई, जिसमें चार आरोपियों को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। विदित हो कि यह बलथर थाना डीजे कांड वही मामला है जिसमें राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने 7 नवंबर को पुलिस अधीक्षक बेतिया को नोटिस जारी कर सारे मामलों की कार्रवाई रिपोर्ट चार सप्ताह में तलब किया है। आयोग के नोटिस के पश्चात बलथर थाना क्षेत्र में एक बार फिर लोगों को न्याय और मुकदमे से राहत मिलने की आस जगी थी, परंतु जैसे ही बलथर थाना के द्वारा चार लोगों की गिरफ्तारी की गई तो स्थानीय लोगों का भ्रम टूट गया और अफरा तफरी के साथ बेचैनी देखी गई। इन चार गिरफ्तारी के बाद एक बार फिर से गांव में दहशत है और लोग वापस आना चाहते थे, वो फिर दहशत में नहीं लौटने को मजबूर हो गए हैं। वहीं एक बार फिर आए हुए लोग अपनी गिरफ्तारी के डर से पलायन को मजबूर हो गए हैं। NEWS 9 TIMES.